हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा आठवीं के इस वीडियो लेक्चर में। इसमें हम गणित विषय के अंतर्गत अध्याय दो की जो प्रश्नावली दो दशमलव दो है, इनके प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो इनके प्रश्न को सॉल्व करने से पहले हमको घातांक के कुछ नियमों को जानना होगा। वो नियम क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो हमारे आठवीं कक्षा में जो घातांक के नियम दिए वो है, ऋण एक की घात यदि सम संख्या है तो उसका वैल्यू क्या होगा, धन एक होगा। अब देखिए इसको थोड़ा सा यदि अपन बड़ा रूप में ले तो जैसे कि कोई ऋण p है, ठीक है, कोई भी संख्या हो सकता है, जरूरी तो नहीं कि ऋण एक ही हो, और इसके ऊपर में यदि घात है सम संख्या, समझ आया, सम संख्या है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, प्लस p की घात सम संख्या हो जाएगी। तो इसको आपको याद रखना है कि यदि कोई ऋणात्मक संख्या उसके ऊपर में घात सम संख्या है तो ये ऋण का निपटारा कैसे हो जाता है, प्लस हो जाता है और p के ऊपर में सम संख्या की घात हो जाएगी। इसी तरीके से यहाँ पर जो सेकंड नियम दिया है ऋण एक, इसकी घात दिया है विषम संख्या, ठीक है, तो यहाँ पर ऋण एक आ रहा है। इसी तरीके से यदि कोई ऋणात्मक संख्या जैसे कि p है और इसकी घात क्या हो, विषम संख्या हो, ठीक है ना, विषम संख्या हो, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ऋण p, और ये जो घात लगेगी सिर्फ p के ऊपर में लगेगी, ठीक है ना, ऋण के ऊपर नहीं लगेगी, ऋण जो है कि सामने में आ जाएगा। तो ये है, ये जो नियम है अपन ने क्या किया है, पहले जो लेक्चर था इस पार्ट के अंतर्गत उसमें अपन ये सब नियम को देख चुके हैं, फिर भी इसको रिवाइज इसलिए कर रहा हूँ कि आपको याद आ जाए कि हम जब क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो कौन से नियम को अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इस नियम को देखिए, ए बटा बी है, कोई भी परिमेय संख्या यदि दिया है और उसके ऊपर में घात है तो उस परिमेय संख्या को स्वयं के साथ कितने बार गुना करना है, जितनी इसमें घात है। जैसे कि मान लो एक बटा दो है और इसके ऊपर में चार घात है, तो अपन को क्या करना पड़ेगा, एक बटा दो को एक बटा दो के साथ इस तरीके से चार बार गुना करना पड़ेगा। तो यही इसका नियम है, ठीक है। अब ये नियम बहुत बार इसमें अप्लाई होने वाला है तो आप इसको अच्छे से समझिए। अब देखिए सेकंड, मतलब ये ये वाला जो नियम है ये क्या बोलता है, यदि कोई परिमेय संख्या के ऊपर में एक घात है जो बटे में है, है ना, तो ये जो परिमेय संख्या की जो घात है वो अंश और हर दोनों में उतर जाती है, समझ आ रहा है। अब इसी तरीके से क्या है, यदि हम परिमेय संख्या को पलट दें, जैसे कि यहाँ पर दिया p बटा क्यू दिया है, यहाँ पर इसको बदल के क्या कर दिया क्यू बटा पी। चलिए इसको एग्जाम्पल से देखते हैं। चार बटा तीन है, इसकी घात है मान लो पाँच, यदि हम इस तीन को ऊपर ले जाएं और चार को नीचे ला दें तो क्या हो जाएगा, ये ऋण पाँच हो जाएगा। इस इसी तरीके से यदि अपना चार बटा तीन है, इसकी घात जो है कि ऋण पाँच है और इसको अपन पलट दे तो इसकी घात क्या हो जाएगी, धन पाँच हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से इस नियम को जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इस नियम को जानेंगे तभी तो हम क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो आपने इसको अच्छे से देखा होगा। तो अब चलिए शुरू करते हैं प्रश्नावली के क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो देखिए यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वो क्या बोलते हैं, निम्न को सरल कीजिए। ठीक है, तो पहला का ए वाला को लेते हैं और जब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे, हल लिखने के बाद जो भी प्रश्न रहेगा उसको आप एक बार क्या करेंगे, फिर से उतार लेंगे, ज्यों का त्यों उतारना है। ठीक है, अब इसको मैं सॉल्व करना शुरू करता हूँ। सरल करने का मतलब क्या है, ये जो दो परिमेय संख्या है, बीच में गुना है, घातें अलग अलग लिखाई हुई है, तो ये सब एक हो जाए, एक परिमेय संख्या हो जाए, यही हमारा उद्देश्य है। तो अपन क्या करते हैं, यहाँ पर सीधा सीधा कौन सा नियम अप्लाई करते हैं, यहाँ पर बता देता हूँ। चूंकि ए बटा बी की घात एम बराबर ए बटा बी गुना ए बटा बी गुना ए बटा बी कितने बार, एम बार। ठीक है, तो इस नियम को यहाँ पर अपन क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, है ना। और इस नियम के अकॉर्डिंग क्या होगा, two by seven cross two by seven cross two by seven, कितने बार होगा, तीन बार होगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर देखो ये बीच में गुना है, उसको लिख देते हैं। यहाँ पर घात में तीन है तो इसको भी अपन को क्या करना पड़ेगा, तीन बार गुना करना है इस तरीके से। अब जो अंश और हर में कॉमन चीजें हैं वो आपस में कट जाएगी, जैसे ये और ये, ठीक है, इस तरीके से आपस में कट जाएंगे। और अंश और हर में जो हैं, जो बच गए उसको आपस में गुना कर देना है। एक का गुना एक से हो रहा है, कितने बार हो रहा है, तीन बार, तो उसका तो वैल्यू एक ही आएगा। ठीक है, सात को सात से गुना करोगे तीन बार तो इसका वैल्यू होता है तीन सौ तिरालीस। तो इस तरीके से ये जो है कि सरल हो जाता है। अब क्या करते हैं हम, पहला का ही जो सेकंड प्रश्न है उसको देखिए, चार बटे पाँच की घात चार गुना पाँच बटे चार की घात दो है, तो इसको अपन क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। पहला का बी चार बटे पाँच की घात चार गुना पाँच बटे चार की घात दो। ठीक है, अब इसको मैंने क्या किया, लिखा है, लेकिन जब आप ऐसा हल लिखते हो उसके बाद इसको फिर से उतारना पड़ता है, तो मैंने क्या किया, यहाँ पर हल लिखा है, डैश किया है, फिर क्वेश्चन को उतारा है। ठीक है, अब क्या करेंगे, अगेन अपन क्या करेंगे, इसको विस्तार कर देते हैं। ठीक है ना, चार बटे पाँच गुना चार बटे पाँच गुना चार बटे पाँच गुना चार बटे पाँच। ठीक है, यहाँ पर इसको कितने बार किए, चार बार किए, क्योंकि यहाँ पर घात में चार है। ठीक है, और यहाँ पर घात में दो है, इसलिए इसको क्या करेंगे, दो बार गुना करके लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, नियम को पहले लिखा, यहाँ पर मैंने नियम को नहीं लिखा। तब आपको क्या करना है, नियम को आप या तो पहले लिखिए या फिर आप नियम को बाद में भी लिख सकते हैं। ठीक है, नियम को आप पहले भी लिख सकते हो, नियम को आप बाद में भी लिख सकते हो। तो इस तरीके से आपको नियम को बाद में लिख देना चाहिए, ठीक है ना। यदि नहीं लिखोगे तो भी चलता है यार, क्योंकि टीचर को पता है चेक करना है, कैसे चेक करना है, ठीक है। और आजकल आठवीं कक्षा के जो उत्तर पुस्तिका होती है पेपर में, है ना, उसमें जगह भी तो नहीं रहता, ठीक। तो आप अपने दिमाग के हिसाब से इसको सॉल्व करना है, ज़्यादा दम मोटा बुद्धि नहीं लगाना है, है ना। तो नियम वाइज तो ये होता है कि इस नियम को लिखना चाहिए, है ना। अब क्या करेंगे, जो अंश और हर में कॉमन चीज़ है उसको हम क्या कर देंगे, काट देंगे, ठीक है। यहाँ पर भी कटेगा ये इस तरीके से, अंश और हर में इक्वल, जैसे यहाँ पर दो कटा है, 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 ना। अब जो बच गया उसको आपस में गुना कर दो। अब जरा थोड़ा दिमाग लगाते हैं कि हमने इसको डायरेक्टली विस्तार क्यों कर दिया, ठीक है। यहाँ पर गौर कीजिए, यहाँ पर दो था, यहाँ पर हर में दो था, इसको इसी कारण से विस्तार किया गया कि ये आसानी से कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर एक है, यहाँ पर सात है, नहीं करता है तो भी चलता है, तो आसानी से कर सकते हैं, इसलिए विस्तार किए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अंश में चार है, यहाँ पर हर में चार है, यहाँ पर हर में पाँच है, यहाँ पर अंश में पाँच है, तो ये आपस में कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली नहीं कर सकते। इसको विस्तार करोगे तो काट सकते हो। इस कारण से ये दोनों प्रश्न में हमने क्या किया है, विस्तार करके इसको सॉल्व किया है। अब नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब पहला का जो सी वाला प्रश्न है उसको ध्यान से देखिए, ऋण पाँच की घात तीन भागित कोष्टक में ऋण एक बटे पाँच की घात दो। अब इसको मैंने क्या किया है, प्रश्न को लिख लिया है और यहाँ पर मैंने अभी तक हल नहीं लिखा है। तो जब मैं हल को बाद में लिखता हूँ और प्रश्न को आप पहले से लिख चुके हो तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, प्रश्न को एक बार लिखना ही पड़ेगा। समझ आ रहा है? तो आपको इस स्टेप को फॉलो करना ही है। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर, यहाँ पर अंश में पाँच है, यहाँ पर हर में पाँच है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या है, भाग है, तो इसको डायरेक्ट यदि विस्तार करते हो तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। तो इसको क्या करते हैं, हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये ऋण पाँच की घात तीन है, इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो भी करना है यहाँ पर करना है, ठीक है। ये भागित को अभी मैं चेंज नहीं करता हूँ। अब ध्यान दीजिए कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ऋण पाँच है और यहाँ पर ऋण तो बीच में है, सामने में है, तो अपन क्या करते हैं, इस ऋण को नीचे ले जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से ऋण पाँच कर देता हूँ और इसके ऊपर मैं घात दो कर देता हूँ, ठीक है। अब अब क्या करोगे, ठीक, ये जो घात में दो ही ये पूरे के ऊपर में है, ध्यान दीजिए। यदि मैं इसको पलटी कर दूं किस नियम के अकॉर्डिंग, ठीक है, चूंकि P बटा क्यू की घात m बराबर क्यू बटा पी की घात ऋण एम। यदि हम परिमेय संख्या को पलट देते हैं तो उसकी घात क्या हो जाती है, ऋणात्मक हो जाती है। इस नियम के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, देखिए ऋण पाँच की घात तीन है, इसको टच करने की जरूरत नहीं है, ये भागित को भागित रहने दो, ठीक है। और यहाँ पर ऋण पाँच ऊपर चले जाएगा, एक नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पर जो घात में प्लस टू है, यहाँ पर देखिए ये क्या है, प्लस टू है, ये क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। और एक चीज और अच्छे से पता होना चाहिए कि किसी भी संख्या के बटे में यदि एक है तो उसका कुछ खास मतलब नहीं होता है बॉस, ठीक है। उसको हम क्या करते हैं, डायरेक्ट इग्नोर कर सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर कौन सा नियम अप्लाई होगा, चूंकि x की घात m भागित x की घात n बराबर x m minus N, ये नियम, इस नियम के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर ऋण पाँच है, यहाँ पर भी ऋण पाँच है, दोनों क्या है, इक्वल हो गए। जैसे यहाँ पर x x है, ठीक है, यहाँ पर घात m है, यहाँ पर n है, यहाँ पर घात तीन है, यहाँ पर ऋण दो है, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या होगा, चेंज होगा। तो ऋण पाँच पहली संख्या की घात क्या है, तीन है, दूसरी संख्या की घात है ऋण दो, पहली संख्या की घात में से दूसरी संख्या की घात को घटाना रहता है, तो यहाँ पर ऋण आ जाएगा, ठीक है। अब इसको और सॉल्व करते हैं तो ऋण पाँच थ्री, ऋण और ऋण आपस में गुना होगा तो ये प्लस टू हो गया, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ऋण पाँच की घात पाँच, यहाँ तक सॉल्व हो गया। अब एक चीज और, मैंने क्या बताया था, किसी भी संख्या की घात, कौन सी संख्या, ऋणात्मक संख्या की घात यदि विषम हो, विषम संख्या हो तो क्या हो जाता है, इसको हो को नहीं लिखते हैं, ठीक है। विषम संख्या हो तो सामने में ऋण आता है और सिर्फ संख्या के ऊपर में जो विषम संख्या है वो घात आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सिर्फ संख्या के ऊपर में जो घात है वो आ जाती है। तो अपन ने ऐसे इसको लिख लिया है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऋण पाँच की घात पाँच, और पाँच की घात पाँच का मान कितना होता है, ठीक है। अब तो इसको फाइंड कर लेते हैं, पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच, पाँच एम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस, ठीक है। और छः सौ पच्चीस के साथ जब अपन पाँच का गुना करेंगे तो पाँच एम पच्चीस, हाथ में आया दो, पाँच दूनी दस, दो बारह, ठीक है, हाथ में आया एक, पाँच छक्के तीस और ये इकतीस, ठीक। तो इसका वैल्यू कितना आया, minus three one two five. ये इसका सरलतम रूप है, यही इसका आंसर है। तो आपको इसको नहीं लिखना है बॉस, ये तो अपन ने सरल किया है, ठीक है। तो एक बार इसको पूरे को मैं एक बार अच्छे से दिखा देता हूँ ताकि आप इसको नोट कर सकें, ठीक है। आप स्क्रीन को रोक कर इसको नोट कर सकते हैं ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाते हैं। पहला का डी वाला जो क्वेश्चन है उसको मैंने यहाँ पर लिख लिया है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले जब हम हल लिखेंगे इसके बाद क्या करेंगे, जो भी प्रश्न दिए रहेगा उसको आपको फिर से एक बार लिखना है इस तरीके से। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, दोनों जगह की जो अंदर में परिमेय संख्या है वो इक्वल है और इसकी जो घातें हैं वो अलग-अलग हैं। ऐसे में हमें एक नियम याद है कि x की घात m इंटू एक्स की घात n बराबर x की घात m प्लस एन, ठीक है। क्या होता है यदि दोनों की आधार बराबर हो, बीच में गुना हो और घातें अलग-अलग हो, तो क्या होती है कि आधार को एक बार लिखना है और उनके घातों को जोड़ देना है। यहाँ पर भी हमको वही करना पड़ेगा कि दोनों संख्याओं को एक बार लिखेंगे और उनकी घातों को जोड़ देंगे। ध्यान दीजिए बीच में प्लस आया है, लेकिन सेकंड संख्या चूंकि ऋणात्मक है इसलिए हम उसे कोष्टक में लिखेंगे। अब यहीं पर मैं इक्वल का साइन लगा देता हूं और ये तीन बटे चार जो कोष्टक के अंदर है उसको अभी वैसी रहने देते हैं, तीन को वैसी रहने देंगे, प्लस और माइनस आपस में मल्टीप्लाई होगा तो क्या होता है, माइनस होता है और यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। ओके, यहाँ तक तो सब ठीक है। अब आगे देखेंगे क्या होगा। देखिए यहाँ पर तीन में से पाँच तो घट नहीं सकता, पाँच में से तीन ही घटता है, ठीक है। पाँच में से तीन घटेगा तो कितना आ जाएगा, दो आएगा। लेकिन चूंकि पाँच वाला बड़ी संख्या है और इसके आगे में ऋणात्मक है, इसलिए जो फाइनल में आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा, ऋण दो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको अपन को क्या करना है, और सरल करना है, और सरल करना है तो कौन सा नियम, देखिए पहले मैं नियम अप्लाई कर देता हूँ, फिर नियम को बगल में लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्या किया, जो हर में था उसको अंश में ले गया और अंश को क्या किया, हर में ला लिया। तो इसकी घात क्या हो जाती है, ऋण होती है, वो क्या हो जाता है, धन हो जाता है। समझ आ रहा है कौन सा नियम है, इसको देखिए। चूंकि p बटा q की घात ऋण एम बराबर क्यू बटा पी की घात धन एम। कहने का मतलब है जब परिमेय संख्या को आप पलटी कर देते हो, अंश को हर में ले जाते हो, हर को अंश में ले जाते हो, तो जो घात होती है उसका साइन चेंज हो जाता है। यदि घात में धन है तो वो ऋण हो जाएगा, यदि घात में ऋण है तो वो धन हो जाएगा। यहाँ पर घात में क्या थी, ऋण थी, तो ये क्या हो गया, धन हो गया। अब यहाँ पर देखिए इसका मतलब क्या है, घात में दो है मतलब दो बार गुना करना है, ठीक है। ये वाला नियम कौन सा नियम है, चूंकि ए बटा बी की घात एम बराबर ए बटा बी गुना ए बटा बी कितने बार, एम बार। तो क्या होता है ना, बार बार नियम को लिखते रहने से नियम हमें अच्छे से याद हो जाता है, तो आपको नियम को लिखना चाहिए, ठीक। अब इसके बाद क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह और तीन तिया नौ, तो ये इसका सरलतम रूप है। आप इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीन को रोक कर इसको नोट कर लीजिए। ओके, तो पहला का जो चार क्वेश्चन था वो कंप्लीट होता है। अब जो है कि सेकंड के जो क्वेश्चन है उसमें आते हैं।